Good morning students. Hindi की क्लास में हम हिंदी ग्रामर का चैप्टर थ्री विस्मयादिबोधक अव्यय जो चैप्टर है, इसको हम रीड कर चुके हैं। हमने इस चैप्टर में इसकी डेफिनेशन, एग्जाम्पल और उसके कितने भेद होते हैं, इन सब के बारे में डिस्कस किया। और जो भेद है उनके अंदर कौन-कौन से शब्द इंक्लूड है उनको भी हमने अपनी प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था। आज की क्लास में हम इस चैप्टर का बुक वर्क करेंगे और क्वेश्चन आंसर। सबसे पहले क्वेश्चन आंसर करते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नंबर वन, विस्मयादिबोधक किसे कहते हैं? उदाहरण सहित समझाइए। तो हमें इसमें विस्मयादिबोधक जो अव्यय है उसकी डेफिनेशन देनी है with example. Students, page number three six one जो हमारा ये रेड बॉक्स दिया गया है, यहाँ से यहाँ तक आप डेफिनेशन लिखेंगे। ऐसे शब्द जो खुशी, दुख, घृणा, आश्चर्य आदि मन के भाव को प्रकट करते हैं, उन्हें विस्मयादिबोधक शब्द कहा जाता है। ये हमारी डेफिनेशन, आंसर वन। और एग्जाम्पल जो उसने कहा है कि कुछ उदाहरण दीजिए, तो इसमें से कोई भी दो एग्जाम्पल आप लिख लीजिए। तो ये भी आंसर वन का ही पार्ट है। डन। अब है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, विस्मयादिबोधक अव्यय कितने प्रकार के होते हैं? तो हमने जब कल क्लास में डिस्कस किया था, हमने देखा कि दस प्रकार के दिए गए हैं। तो विस्मयादिबोधक अव्यय कितने की जगह हम क्या लिख देंगे आंसर? दस प्रकार के होते हैं। प्रत्येक के दो दो उदाहरण दीजिए। आप यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज कर दीजिए, क्योंकि अगर हम इसको करेंगे हमारा क्वेश्चन बहुत लेंथी हो जाएगा। हमें सबके नेम लिखने पड़ेंगे और उनके फिर ये एग्जाम्पल्स भी लिखने होंगे। तो आप इसमें क्वेश्चन बना दीजिए प्रत्येक के, इसको कट ही कर दीजिए, सिर्फ इतना क्वेश्चन हम रखेंगे। विस्मयादिबोधक अव्यय कितने प्रकार के होते हैं? आंसर भी यहीं पर शो होगा। विस्मयादिबोधक अव्यय दस प्रकार के होते हैं। क्लियर दोनों क्वेश्चन आपको? चलिए अब हम करते हैं बुक वर्क।
क्वेश्चन नंबर ख, निम्नलिखित वाक्यों में विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाकर शुद्ध कीजिए। मैंने आपको चैप्टर रीड करते समय भी बताया था कि जब तक हम विस्मयादिबोधक जो चिन्ह है, इसका प्रयोग अपने वाक्य में लिखने के लिए नहीं करेंगे, तब तक हमारा वाक्य जो है वो शुद्ध नहीं माना जाएगा, वो गलत होगा। तो ऐसे ही कुछ वाक्य हमें दिए गए हैं। इन वाक्यों में विस्मयादिबोधक जो चिन्ह है वो मिसिंग है तो हमें उसको ऐड करना है और इन वाक्यों को सही से फिर सामने लिखना है। मैं आपको यहीं पर बता देती हूँ सेंटेंस में लगाकर, उसके बाद आप देखकर लिखिएगा अपनी बुक में। नंबर वन, छी छी, इतना घिनौना कार्य किया। तो जो शब्द है छी छी, ये विस्मयादिबोधक शब्द है तो हम यहाँ पर लगाएँगे विस्मयादिबोधक चिन्ह। मैं रेड पेन से इसीलिए मार्क कर रही हूँ ताकि आपको इजीली शो हो जाए। क्वेश्चन नंबर टू, शाबाश, तुमने अच्छी गेंदबाजी की। तो जो शाबाश है ये है हमारा विस्मयादिबोधक शब्द और उसके बाद हमने लगा दिया चिन्ह। नंबर थ्री, हाय बेचारी बुढ़िया चल बसी। तो ये एक शोक न्यूज़ है हमारे लिए, दुख की खबर है। तो हाय बेचारी बुढ़िया चल बसी। नंबर फोर, वाह वाह क्या कहानी लिखी है। तो वाह वाह के बाद चिन्ह आएगा, क्या कहानी लिखी है, यानी कि उसकी वो तारीफ कर रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं। नंबर फाइव, अरे तुम अंधेरे में खड़े हो। किसी को कोई संबोधन कर रहा है, पुकार रहा है कि तुम जो है अंधेरे में खड़े हो, तो यहाँ पर आएगा अरे तुम अंधेरे में खड़े हो। नंबर सिक्स, ओहो यह तो महात्मा गांधी जी का चित्र है। तो ओहो के बाद विस्मयादिक चिन्ह आएगा, फिर सेंटेंस हमारा। तो इन वाक्यों को आप चिन्ह के साथ सामने लिखेंगे अपने बुक में। आप वीडियो को पॉज करके लिख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट लेकर भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित विस्मयादिबोधक शब्दों से वाक्य बनाइए। जो हमें शब्द दिए गए हैं इनका प्रयोग करके हमें वाक्य बनाने हैं। जैसे कि शब्द है अरे, हे राम, उफ, शाबाश, वाह, छी छी, हे प्रभु। तो जो फर्स्ट वर्ड है हमारा अरे, इसका हम एक वाक्य बनाते हैं।
तो जो अरे शब्द है, उसका मैंने वाक्य बनाया, अरे, उसके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह, तुम कहाँ जा रहे हो? तो जो सेंटेंस है, उसमें हमने विस्मयादिबोधक शब्द को प्रयोग किया और साथ में चिन्ह लगाया। अगर आप चिन्ह प्रयोग नहीं करेंगे तो वाक्य जो है वो गलत हो जाएगा। ऐसे ही एक और वाक्य देखते हैं, हे प्रभु हे प्रभु, अब मैं क्या करूँ? कोई व्यक्ति प्रॉब्लम में है तो वो सॉल्यूशन के लिए भगवान से रिक्वेस्ट कर रहा है कि हे प्रभु, अब मैं क्या करूँ? तो इस तरह से आप भी जो है वाक्य बनाइए। जो शब्द अब बच गए हैं, हे राम, उफ, शाबाश, वाह, छी। तो ये इन शब्दों को आप जो है खुद से वाक्य में प्रयोग करेंगे। आपका आज का होमवर्क यही है कि इन शब्दों को वाक्य में प्रयोग आप खुद करेंगे अपनी सूझबूझ का प्रयोग करके। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे एक न्यू टॉपिक के साथ। Thank you and have a nice day.